नमस्कार आप सभी को। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Indian Evidence Act का सेक्शन 112। इसमें यह बताया गया है कि मान लीजिए अगर किसी को शादी के कुछ दिन बाद ही, व्यक्ति की वाइफ को शादी के कुछ दिन बाद ही बच्चा पैदा हो जाता है, ठीक है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि कुछ दिन, कुछ दिनों बाद कैसे हो सकता है, ठीक है। जो एक प्रेगनेंसी का टाइम पीरियड होता है 9 महीने, लॉजिक सी बात है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसने किसी और, या तो उसने किसी और व्यक्ति से संबंध बनाया वाइफ ने उसकी, या फिर उसने पहले शादी से पहले उसने उसके साथ रिलेशनशिप में आई थी, ठीक है। ये यहाँ पर ये बताया गया। तो हम इसमें ये जानेंगे कि जो बच्चा पैदा होता है शादी के कुछ दिनों बाद, तो उसकी लेजिटिमेसी क्या होगी, तो वो बच्चा किसका माना जाएगा, ठीक है। इसमें हम ये जानेंगे सेक्शन 112 में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए, और अगर हमारे टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया है तो जल्द से टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। सेक्शन 112 क्या बताता है, इसको पढ़ते हैं पहले, सबसे पहले हम, ठीक है। Birth during marriage conclusive proof of legitimacy, मतलब कि जो बच्चा मैरिज के दौरान पैदा होता है, ठीक है, मैरिज के कुछ दिनों बाद पैदा हो जाता है, ठीक है, तो उसकी जो लेजिटिमेसी है उसको कैसे प्रूफ की जाएगी, ठीक है, और वो किस किसका माना जाएगा वो जो बच्चा पैदा होगा, ठीक है। The fact that any person was born during the continuance of a valid marriage between his mother and any man, मतलब कि जो वैलिड मैरिज है, ठीक है, वैलिड वैलिड मैरिज के दौरान या उसके कुछ दिनों बाद ही, ठीक है, बच्चा पैदा हो जाता है, तो उसकी ये जो वैलिड मैरिज के दौरान होता है, ठीक है, तो उसकी लेजिटिमेसी कैसे, मतलब कि वो बच्चा किसका माना जाएगा, उस आदमी का माना जाएगा जिस व्यक्ति से उसने शादी की है, किसी और का माना जाएगा। तो आगे पढ़ते हैं, इसमें क्या कह रहा है, और within 280 days after its dissolution, मतलब कि 280 दिन का टाइम होता है। मान लीजिए अगर हस्बैंड वाइफ की शादी हो गई, ठीक है, शादी के कुछ दिनों बाद उन्होंने तलाक ले लिया, ठीक है, दो तीन महीने बाद मान लीजिए 3 महीने बाद उन्होंने तलाक ले लिया शादी के, और फिर 3 महीने बाद ही उसको बच्चा पैदा हो जाता है, ठीक है, उसको वो एक बेबी बॉर्न करती है, तो वो बच्चा किसका माना जाएगा, उस व्यक्ति का माना जाएगा। तो अगर वो व्यक्ति बोलता है मेरा तो ये बच्चा है ही नहीं, ठीक है, तो उसको प्रूफ करना पड़ेगा कि मेरा बच्चा क्यों नहीं है, उसको दिखाना पड़ेगा कि वो उस नॉन एक्सेस में था, ठीक है, उसको वहाँ पर प्रूफ करना पड़ेगा, मतलब कि उसने सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं किया था, तो वो कैसे प्रूफ करेगा। तो आगे पढ़ते हैं, इसमें क्या है हम, the mother remaining unmarried, अगर वो जैसे ही डिजोल्व हो, डिसोल्यूशन हो जाता है मैरिज का, वो तलाक ले लेते हैं, तो उसके बाद वो unmarried रहती है फिर भी, ठीक है, तो फिर बच्चा किसका माना जाएगा, वो 280 दिन का टाइम पीरियड है। आगे पढ़िए इसमें, shall be conclude proof that he that he is the legitimate son of that man, तो वो उसी व्यक्ति का माना जाएगा जिससे उसकी मैरिज डिजोल्व हुई है, ठीक है, अगर वो जो बच्चा है वो 280 दिन के अंदर पैदा हो रहा है तो, ठीक है।
Unless it can be shown that the parties to the marriage and no access to each other at any time when he could have been begotten. तो यहाँ पर उसको नॉन एक्सेस प्रूफ करना पड़ेगा वहाँ पर उस टाइम पीरियड के दौरान जब वो साथ रह रहे थे, ठीक है, dissolution से पहले। देखिए इसमें ये बात की गई है, मान लीजिए अगर किसी व्यक्ति को बच्चा हो रहा है, ठीक है, किसी व्यक्ति की वाइफ को बच्चा पैदा होता है, तो फिर वहाँ पर वो उसकी जो एक, एक तो मैरिज डिसॉल्व हो जाती है। मैरिज डिसॉल्व होने के बाद dissolution का मतलब यहाँ पर मान लीजिए अगर किसी हस्बैंड की उसकी डेथ हो गई, ठीक है, या फिर उसने तलाक ले लिया उससे शादी के कुछ दिनों बाद ही, और जब उसको बाद में उसको बेबी बॉन्ड कर लेती है वो, मतलब कि बच्चा पैदा कर देती है, तो वो बच्चा उस व्यक्ति का माना जाएगा किसी और का माना जाएगा। तो इसमें अगर उसने वो unmarried है, ठीक है, वो और वो unmarried है, उसने शादी नहीं की डिसॉल्व होने के बाद, तो उस 280 दिन के अंदर ही वो बच्चा वहाँ पर पैदा हो जाता है, तो इसका मतलब वो बच्चा उसी का ही है, ठीक है, तो उसी का ही माना जाएगा वहाँ पर। अगर वो शादी के अगले दिन भी पैदा हो रहा है तो मान लीजिए अगर किसी व्यक्ति ने शादी कर ली और शादी के अगले दिन ही उसको क्या हो गया, बेबी बॉर्न हो गया, ठीक है, तो वो बच्चा उसी का ही माना जाएगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि ऐसा इसलिए है, उसने क्या पता शादी से पहले, शादी से पहले उसने उसके साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स, इंटरकोर्स कर लिया हो, ठीक है, उसके साथ सेक्स कमिट कर लिया हो, तो यहाँ पर यह माना जाएगा, ठीक है, शादी के कुछ दिन पहले उसने कर लिया हो या और किसी को पता भी ना हो, ठीक है, वो मिले भी थे, तो वहाँ पर या तो उसको नॉन एक्सेस प्रूफ करना पड़ेगा। मान लीजिए अगर कोई हस्बैंड, जैसे हस्बैंड वाइफ हैं, उन्होंने शादी से पहले वो कभी मिले ही नहीं, ठीक है, तो फिर वहाँ पर नहीं माना जाएगा वो, क्योंकि उसने नॉन एक्सेस प्रूफ किया वहाँ पर, ठीक है। अगर वो मिले भी है तो फिर वहाँ पर बच्चा उसको ही माना जाएगा। तो वो ये बर्डन ऑफ हस्बैंड के ऊपर होता है कि वो प्रूफ करे अपने आप को, ठीक है, ये प्रूफ करना होगा हस्बैंड को, ठीक है। अब आप ये सोच रहे होंगे उस जो बच्चा है, बच्चे का डीएनए टेस्ट करवा लेना चाहिए था। नहीं, डीएनए टेस्ट से पहले सबसे पहले क्या होता है, पहले हस्बैंड को अपना नॉन एक्सेस प्रूफ करना होगा, ठीक है। नॉन एक्सेस के बाद अगर फिर भी दोनों के बीच में डिस्प्यूट रहता है तो कोर्ट तब जाकर ऑर्डर करती है डीएनए टेस्ट का, ठीक है, क्योंकि जो डीएनए टेस्ट है ये हमारे आर्टिकल 21 में जो राइट टू प्राइवेसी है ये उसका उल्लंघन करता है। जो वुमेन है, वुमेन अगर डीएनए टेस्ट कराएगी तो उसका ये उल्लंघन करता है। डीएनए टेस्ट करना भी एक अगर कोर्ट के थ्रू करवाया जा रहा है, ठीक है, तो वहाँ पर ये एक राइट टू प्राइवेसी का उल्लंघन माना जाएगा। लेकिन हाँ, अगर वो खुद अपनी मर्जी से करा रहे हैं तो वहाँ पर उसको नहीं माना जाएगा कि ये एक प्राइवेसी है, क्योंकि वो खुद ही करवाना चाहती है, वो अपने आप को साबित करना चाहती है, ठीक है। तो डीएनए टेस्ट में भी से भी हम पता लगा सकते हैं, ठीक है। इसमें कुछ केस मैं आपको बताऊंगा। इसमें एक केस था Gautam Kundu versus state of West Bengal. इसमें एक केस था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया था जो कोर्ट है, कोर्ट ऑर्डर नहीं करेगी ब्लड टेस्ट के लिए, ठीक है। तो इसमें कोर्ट ने यह कहा था कोर्ट ऑर्डर नहीं करेगी ब्लड टेस्ट के लिए। कुछ ऐसे वहाँ पर आ जाती है तो मतलब कि अगर किसी की, किसी बच्चे को प्रूफ करना है कि बच्चा किसका है तो कोर्ट वहाँ पर ऑर्डर नहीं करेगी। इस केस में ये कहा गया था। वो जो पहला पॉइंट है ये मैंने आपको पहला पॉइंट बताया। जो दूसरा पॉइंट है इसी केस में before test non access must be establish, मतलब कि उसके अंदर जो हस्बैंड है, हस्बैंड को अपने आप को प्रूफ करना होगा नॉन एक्सेस के, नॉन एक्सेस का, कि वो उससे कभी उसके साथ उसकी मीटिंग भी नहीं हुई, मतलब कि वो मिला भी नहीं है उससे, ठीक है। तो वहाँ पर ये उसको प्रूफ करना होगा। और जो तीसरा पॉइंट है, court should, court should analyse with respect outcome of requesting the blood, blood test within the marking child as bastard and the mother as an unchaste woman. तो वहाँ पर जब भी, जब भी कोर्ट अगर ऑर्डर भी करती है टेस्ट कराने के लिए, डीएनए टेस्ट कराने के लिए, ब्लड टेस्ट कराने के लिए, तो वहाँ पर कोर्ट ये देखेगी कि जो बच्चा है, बच्चे, बच्चे को बास्टर्ड तो नहीं माना जाएगा, वहाँ पर मार्क, मार्क तो नहीं किया जाएगा, और जो मदर है मदर को अनचेस्ट तो नहीं कहा जाएगा, क्योंकि जो बच्चा है बच्चे को हम वहाँ पर देख रहे हैं और उसको जो वुमेन है उसकी अनचेस्टिटी, ठीक है, उसको वहाँ पर राइट उल्लंघन ना हो और जो बच्चा है उसको अधिकार मिले, तो वहाँ पर कोर्ट अपने प्रिज्यूम करती है लॉ के अकॉर्डिंग, ठीक है। मान लीजिए अगर बच्चा पैदा हो रहा है एक दिन बाद भी शादी के, तो बच्चा उसी, उसी व्यक्ति के माना जाएगा जिस व्यक्ति से उसकी शादी हुई है, ठीक है। लेकिन हाँ, वहाँ पे 280 दिन का टाइम पीरियड हो, मान मतलब कि टाइम पीरियड देखा जाएगा। अगर मैरिज डिसॉल्व हो जाती है, मैरिज डिसॉल्व होने के बाद 280 जो मैरिज से लेकर के 280 दिन का टाइम पीरियड वहाँ पर होना चाहिए। अगर उसके अंदर हो रहा है तो वो उसी व्यक्ति का माना जाएगा, अगर वो unmarried है तो। अगर वो वुमेन मैरिड हो जाती है, मतलब कि वो किसी और व्यक्ति से शादी कर लेते हैं, तो फिर वो बच्चा उसका माना जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने, मैंने आपको एक केस बताया Gautam Kundu versus state of West Bengal का, नंदलाल वासुदेव बदवेक वर्सेस लता नंदलाल बदवेक, मतलब कि ये 2014 का ये केस है, ठीक है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो डीएनए टेस्ट है उसको, उसको प्रिज्यूम किया था, ठीक है, उसको एक एविडेंस माना था conclusive proof under section 112 के अकॉर्डिंग, ठीक है। क्योंकि इसमें जो ये दोनों थे इन्होंने मतलब कि अपना ब्लड टेस्ट करवाया था। देखिए 2014 में इसको ये पहला केस है जिसमें डीएनए टेस्ट को के लिए ऑर्डर करा गया था कोर्ट के थ्रू और कहा था डीएनए टेस्ट कराने कराकर हम पता लगाएंगे, और जो पार्टीज थी वो भी तैयार थी डीएनए टेस्ट कराने के लिए, और जो उन्होंने अपने आप को सही साबित करने के लिए उन्होंने दो जगह पर अपने क्या करवाए, टेस्ट भी करवाए थे। सबसे पहले उन्होंने पुणे में टेस्ट करवाया था, उसके बाद उन्होंने हैदराबाद में भी टेस्ट कराया था, ठीक है। किसने करवाया था, वुमेन ने, ताकि उस बच्चे की के बारे में पता लगाया जाए कि वो बच्चा किसका है, ठीक है। और यहाँ पर, यहाँ पर कंपेल नहीं किया गया था डीएनए टेस्ट कराने के लिए पार्टीज़ को, वो पार्टीज़ खुद भी तैयार थी। और फिर उसके बाद उस डीएनए टेस्ट में यही आया कि वो बच्चा जो है, वो बच्चा था वो किसी और व्यक्ति का बच्चा था, उस व्यक्ति का नहीं था जिससे उसकी शादी हुई थी, ठीक है। इस टेस्ट में यही आया था। तो फिर वहाँ पर उस बच्चे को उसका पिता उसको माना गया जो जिसके साथ उसके संबंध थे, उसको नहीं माना गया जिसकी उससे जिसकी उससे शादी थी, ठीक है।
ये 2014 का केस था। देखिए जो जो डीएनए टेस्ट था, डीएनए टेस्ट हमारे पुराने ज़माने में नहीं था, ठीक है, ये काफ़ी एंशिएंट टाइम में नहीं था डीएनए टेस्ट। जब हमारा ये जो Evidence Act था 1872 जब ये आया था हमारे पास, तो उस समय उसमें मेंशन नहीं किया था डीएनए टेस्ट का, क्योंकि उस समय डीएनए टेस्ट था ही नहीं, कोई ऐसी चीज़ थी नहीं, क्योंकि आज के समय में काफ़ी चेंजेस हो गए हैं, ठीक है, जो साइंटिस्ट है, साइंटिस्ट ने काफ़ी तरक्की कर ली है। तो इसी चक्कर में जो पहले डीएनए टेस्ट होता था वहाँ पर किसी को पता नहीं था डीएनए टेस्ट होता क्या है, लेकिन आज के समय में सबको पता लग गया कि डीएनए टेस्ट से भी पता लगाया जा सकता है, ठीक है। तो इसी वजह से ये केस आया था। इसी केस में कोर्ट ने हेल्ड कर दिया था कि ये जो डीएनए टेस्ट है उसको एक Conclusive Proof माना जाएगा, ठीक है। तो आशा है कि आपको ये सेक्शन समझ में आ गया। एक सौ बारह, एक सौ बारह सेक्शन में अगर आपको कोई, कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बता सकते हैं और मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो मैंने आपको दो केस बता दिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट थे, और जो 2014 का मैंने केस आपको बताया इसमें Conclusive Proof माना जाएगा जो एक डीएनए टेस्ट होती है, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, जो नो नेक्सस होता है, जो हस्बैंड है, हस्बैंड के ऊपर बर्डन ऑफ प्रूफ होता है कि वो सबसे पहले नो नेक्सस को प्रूफ करे, अपने प्रूफ करे कि उससे वो कभी मुलाकात भी नहीं उससे हुई थी उससे। मान लीजिए अगर कोई हस्बैंड वाइफ है, उनकी शादी हो गई, शादी के तीन महीने तक वो नहीं मिले, ठीक है, तीन महीने बाद उनका तलाक हो गया, तीन महीने तक जो हस्बैंड है वो बाहर फॉरेन में काम कर रहा था, देखो तीन महीने से तक तो उसके साथ फिर फिजिकल रिलेशन भी नहीं बन पाए होंगे। तो यहाँ पर यही माना जाएगा कि वो बच्चा उसका नहीं है, क्योंकि उसने प्रूफ कर दिया हस्बैंड ने। तो उसको proof, burden of proof husband के ऊपर होता है कि वो अपने आप को सही साबित करे कि वो नो नेक्सस में नहीं था, मतलब कि उसके साथ उसका कोई सेक्सुअल इंटरकोर्स नहीं था। और जब उसके बाद दूसरा हमारे पास ऑप्शन होता है डीएनए टेस्ट कराने का, ठीक है। इस सेक्शन में यही बात समझाने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। और जो दो सौ अस्सी दिन का टाइम पीरियड होता है उसको आप dissolution, जैसी मैरिज, जैसी मैरिज डिसॉल्व होती है, ठीक है, डिसॉल्व होने के बाद अगर बच्चा पैदा होता है तो शादी से दो सौ अस्सी दिन के अंदर वो बच्चा अगर पैदा होता है तो वो बच्चा उसी व्यक्ति का माना जाएगा। लेकिन हाँ, अगर हस्बैंड ना कर, मना करता है कि ये बच्चा मेरे नहीं है तो उसको नो नेक्सस प्रूफ करना होगा। और उसके बाद सेकंड ऑप्शन कोर्ट के पास यही होता है कि वो डीएनए टेस्ट कराए, अगर पार्टी एग्री है तो कराने के लिए, ठीक है। अगर एग्री नहीं है तो वहाँ पर उनको फोर्स नहीं किया जाएगा, क्योंकि हमारा जो आर्टिकल 21 है वहाँ पर राइट टू प्राइवेसी की बात की गई है, किसी को फोर्स नहीं किया जा सकता ऐसा कराने के लिए, डीएनए टेस्ट कराने के लिए, ठीक है। ऐसे काफ़ी केसेस भी आए हैं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। आशा कि आप अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में जानेंगे। तो चलिए मिलते हैं अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.